Hi everyone, welcome back to First Investment. My name is shivansh bhasin. So आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि मंडे को कौन से स्टॉक्स पे ट्रेड कर सकते हैं, कौन से स्टॉक्स बेटर परफॉर्म कर सकते हैं और निफ्टी बैंक निफ्टी पे किस तरीके से काम करके चलना है। अगस्त का ये जो मंथ है वो स्टार्ट हो चुका है। अब हम लोगों को पता है कि हम लोगों को चार एक्सपायरी देखने को मिलेगी। अगस्त के महीने में किस तरीके से अप्रोच लेकर चलनी है, जो अभी फिफ्थ ऑफ अगस्त को थर्सडे को एक वीकली एक्सपायरी है, क्या अप्रोच होनी चाहिए, सारी बातें करेंगे इस वीडियो के अंदर। सो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोगों को ऑलरेडी पता होगा, जो लोग मेरी प्रीवियस वीडियोस रेगुलर बेसिस पे देख रहे हैं, कि हम लोगों ने फ्री ऑफ कॉस्ट आप लोगों को trading tips प्रोवाइड करवाना स्टार्ट करा है। It's not a tip, it's for your learning purpose. इस पे आप लोगों को वीकली वेबिनार मिलेगा, वंस अ वीक आप लोगों को वेबिनार मेरे थ्रू जूम मीटिंग के थ्रू मिलेगा, जहां पर मैं आप लोगों को पढ़ाऊंगा कि टेक्निकल एनालिसिस कैसे वर्क करता है, कैसे आप मार्केट पे किसी और की हेल्प के बिना भी ट्रेड करना सीख सकते हैं। लर्निंग पर्पस होगा, आप लोगों को चार्ट्स शेयर करे जाएंगे कोई भी स्टॉक्स के। Everything will be there in our Telegram group, so please don't forget to join our Telegram group. नीचे डिस्क्रिप्शन पे आपको लिंक मिल जाएगा। हमारे TELEGRAM ग्रुप का नाम है फर्स्ट इन्वेस्टमेंट, आपको वहां पर सारी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड हो जाएगी। So please do join. Okay, so चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि हमारी मार्केट पे किस तरीके से परफॉर्मेंस हो सकती है। एक लास्ट चीज और गाइस, कल है संडे। संडे को हम लोग एवरी संडे एक वीकली रिसर्च रिपोर्ट अपने मेंबर्स को प्रोवाइड करवाते हैं और वो मेंबर बनने के लिए आप लोगों को सबसे डिस्क्रिप्शन जैसे ही ओपन करेंगे आपको एक फॉर्म मिलेगा, एक लिंक दिखेगा, उस लिंक पे एक फॉर्म ओपन होगा, गूगल फॉर्म। वहां पर आपको अपना नेम परफेक्टली क्लियर, अपना ईमेल एड्रेस डालना है, फ़ोन नंबर डालना है और आप लोगों को एवरी संडे बारह बजे तक एक ईमेल एड्रेस ईमेल प्रोवाइड होगा, जिसके थ्रू आप लोगों को हमारी वीकली रिसर्च रिपोर्ट भी प्रोवाइड होगी। So please don't forget to sign up all these particular things. चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारा फर्स्ट स्टॉक है दीपक फर्टिलाइजर्स। दीपक फर्टिलाइजर्स पे आप ऑलरेडी देख सकते हैं कि एक ट्रेंड बुलिश है, इसके अलावा एक रेंज के अंदर कंसोलिडेट कर रहा था और जो अपर रेजिस्टेंस लाइन है और जो सपोर्ट लाइन है दोनों मर्ज कर रही है। अगर दोनों मर्ज कर रही हैं और एक अप ट्रेंड है और एक रेंज के अंदर है तो पैटर्न आपको ऑलरेडी पता है, this pattern is what we called a pennant pattern. अब आप लोगों को याद होगा, अगर आप लोग अगर मेरी प्रीवियस वीडियोस देख रहे होंगे तो मेरे जितने भी स्टॉक्स मैंने रिकमेंड करे हैं, most of the stocks are for a pennant pattern. सारे के सारे स्टॉक्स जो भी मोस्ट मेजोरिटी स्टॉक्स थे वो सारे पेनेंट पैटर्न के बने हुए थे एंड वो लोग अच्छा परफॉर्मेंस दे रहे हैं। सो आप लोग देख सकते हैं अगर इसका एक ब्रेकआउट आता है तो ये भी अच्छी परफॉर्मेंस दे सकता है। हम लोगों ने ऑलरेडी ये बाय करा हुआ है, ऑलरेडी हम लोगों ने बाय सजेस्ट करा हुआ है आप लोगों को और मैंने बोला था ये आपको खरीदना है। अभी मैं दोबारा दे रहा हूँ क्योंकि मैंने आप लोगों को अपनी प्रीवियस दो तीन वीडियोस पे बोल रखा है, मैंने आप लोगों के लिए दस बारह स्टॉक्स ऑलरेडी सेलेक्ट करके रखे हुए हैं, वही हम पूरा महीना इस अगस्त पे चलाएंगे और वही स्टॉक्स मैं आप लोगों को बार बार सजेस्ट करता रहूंगा बिकॉज Every time there is a very good opportunity to buy these stocks because यहाँ पर बहुत ज़्यादा अपसाइड देखने की उम्मीद है इन स्टॉक्स के अंदर। अब आप देख सकते हैं कि ब्रेकआउट इस पे होने वाला है, अभी हुआ नहीं है, बट मुझे लग रहा है कि कल या परसों के trading सेशन के अंदर ये ब्रेकआउट दे सकता है। हो सकता है कल ये एक इनसाइड कैंडल बना दे, इसके बाद एक ब्रेकआउट देखने को मिले। हो सकता है कि कल के trading सेशन पे गैप अप खुलने के बाद ब्रेकआउट दे सकता है। सो आप इसे बाय करके चल सकते हैं। Right now the current price is four thirty rupees. अगर ये कल डिप भी देता है तो भी आप लोग इसे बाय करके चल सकते हैं। इसके लिए कोई परफेक्ट लेवल नहीं है कि four thirty two, four thirty five के ऊपर बाय करना है। ये नहीं कि ज़्यादा ऊपर बाय कर लो, अगर अच्छा खासा ऊपर खुलता है तो बाय करने की ज़रूरत नहीं है। अगर नीचे खुलता है तो बाय करिए, इसी लेवल पे खुलता है बाय करिए। अगर एक दो रुपये ऊपर नीचे खुलता है तो बाय कर सकते हो, अदरवाइज ज़्यादा ऊपर बिल्कुल बाय नहीं करना, ज़्यादा भी नीचे बिल्कुल बाय नहीं करना, आसपास लेवल पे बाय करिए। टारगेट जो हमारा है वो फोर सेवेंटी रुपीज़ का है, जो स्टॉप लॉस मैं एक्सपेक्ट करके चल रहा हूँ वो फोर हंड्रेड एंड फिफ्टीन रुपीज़ का एक्सपेक्ट करके चल रहा हूँ, ठीक है। तो मुझे लगता है कि आप लोगों को ऑलमोस्ट आराम से one is to three, one is to four का रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो मिल सकता है। सो इस पर्टिकुलर स्टॉक को अपनी वॉच लिस्ट के अंदर ऐड कर सकते हैं आप लोग। हमारा सेकंड स्टॉक है जमुना ऑटो। जमुना ऑटो पे आप लोग क्लियरली देख पा रहे हैं कि एक राइजिंग चैनल है, एक राइजिंग वेज है। इस राइजिंग वेज के अंदर ये स्टॉक काम कर रहा है। राइजिंग वेज का मतलब अगर मैं मान के चलूँ तो ये एक अप ट्रेंड के अंदर है, क्लियरली आपको पिक्चर शो कर रही है। मैंने आप लोगों को अपनी प्रीवियस वीडियोस पे बहुत बार कहा था कि अगर एक रेंज है, इस रेंज का अगर एक ब्रेकआउट देता है स्टॉक और वो उसी रेंज के ब्रेकआउट पे एक दोबारा रेंज क्रिएट कर देता है और उसके बाद ब्रेकआउट देने की तैयारी करता है, जो मूवमेंट होती है ना वो बहुत ज़्यादा फास्ट होती है, डबल की मूवमेंट होती है। वाई? क्योंकि जो पहले वाली रेंज होती है उसकी मूवमेंट वो कैप्चर नहीं कर पाया और जो सेकंड वाली मूवमेंट है उसका तो ब्रेकआउट ऑलरेडी दे रहा है, तो फास्टर मूवमेंट देखने को मिलती है। अगर आप यहाँ पिक्चर पर ध्यान से देंगे आप क्लियरली देख पा रहे हैं ये एक रेंज है, इस रेंज का इसने ब्रेकआउट दिया, ब्रेकआउट देने के बाद ये दोबारा एक रेंज के अंदर कंसोलिडेट करते रहा। अब यहाँ पर ये ब्रेकआउट देने की तैयारी कर रहा है। अगर इसका ब्रेकआउट देता है तो परफेक्टली ये एक अप ट्रेंड की तरफ कंटिन्यू करेगा और every dip is a very good opportunity to buy this particular stock. ये मेरे पास है ऑलरेडी मेरे लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो पे, आप लोग अभी भी बाय कर सकते हैं। अगर ये ब्रेकआउट देता है तो मैं ऐड और करूंगा इसके अंदर पोजीशंस अपने। अभी राइट now जो प्राइस है इसका 89.85 रुपीज़ का है जमुना ऑटो का। आप लोग इसे एटी, नाइन्टी रुपीज़ या 90.5 के ऊपर बाय कर सकते हैं। जो मैं टारगेट एक्सपेक्ट करके चल रहा हूँ हंड्रेड रुपीज़ के मिनिमम कर रहा हूँ, बट अगर आप इसे छः सात आठ महीने के लिए रखेंगे तो मुझे लगता है वन थर्टी, वन फोर्टी रुपीज़ तक के लेवल भी ये स्टॉक आपको बहुत आराम से दिखा सकता है। स्टॉक अपने पोर्टफोलियो के अंदर ज़रूर ऐड कर सकते हैं। मुझे लगता है बेस्ट स्टॉक है आप लोगों के लिए ऑटो सेक्टर या ऑटो एंसिलरी कंपनी को ऐड करने के लिए।
हमारा थर्ड स्टॉक है पीवीआर। पीवीआर आप ऑलरेडी देख सकते हैं कि अब एक बुलिश ट्रेंड ये ऑलरेडी पकड़ रहा है, क्योंकि आप लोगों ने पता था कि कोविड के टाइम पे कोई भी पीवीआर ओपन नहीं थे एंड इनको लॉसेस शो कर रहे थे, बट अब पीवीआर खुल चुके हैं। येस, मूवीज़ बहुत ज़्यादा कम आ रही हैं बट स्टॉक रिकवर कर रहा है। आई थिंक ये एक पैटर्न ऐसा फॉर्मेशन कर रहा है जहां पर हम लोगों को अच्छे रिटर्न्स देखने को मिल सकते हैं अगर हम लोग इसे थोड़े टाइम के लिए होल्ड करते हैं। So let me show you about the patterns. दो तीन पैटर्न लगातार बन रहे हैं इसके अंदर। Let me show you. देखिए, थोड़ा सा जूम करता हूँ मैं इस पर्टिकुलर स्टॉक को। आप सबसे पहले एक चीज़ देखिएगा, एक बुलिश अप ट्रेंड, एक रेंज के अंदर कंसोलिडेट और इसका ब्रेकआउट देने की तैयारी कर रहा है। सो, यानी कि ये जो पैटर्न है इसे हम लोग कहते हैं फ्लैग एंड पोल पैटर्न। ये एक flag and pole pattern create कर रहा है, एग्जैक्ट अपने रेजिस्टेंस पे गैप अप देके आज कल ऊपर के टाइम पे क्लोज कर रहा है। आई थिंक यहाँ पर ये अच्छी मूवमेंट दे सकता है। करंट प्राइस इसका 1400 है, एक साइकोलॉजिकल लेवल है, अगर ब्रेकआउट देता है तो अच्छे टारगेट्स देखने को मिल सकते हैं। दूसरी बात, आप देख रहे होंगे अगर ब्रेकआउट देता है तो इसके जो टारगेट्स होंगे वो बहुत ज़्यादा ऊपर होंगे, क्योंकि फ्लैग एंड पोल के टारगेट ऊपर होते हैं। बट बीच में कहीं ना कहीं तो ये रुकेगा ना, वो रुकने वाली जगह में अगर हम लोग प्रॉफिट बुक कर लेना तो हमारे लिए और ज़्यादा बेनिफिट रहेगा, वरना हम लोग 50% प्रॉफिट बुकिंग तो रुकने वाली या रेजिस्टेंस वाली जगह पे कर सकते हैं। सो आप लोग देख रहे होंगे मैंने रेड कलर की लाइन ड्रॉ करी हुई है, इसके पीछे का लॉजिक क्या है, ये हमारा सेकंड पैटर्न है जो बना सकता है। आप देख रहे हैं ये एक शोल्डर है, ये एक हेड है और ये एक दोबारा शोल्डर यहाँ पर क्रिएट कर सकता है। सो फर्स्ट टारगेट जो मैं मान के चल रहा हूँ 1405 या 1410 पे भी अगर हम लोग बाय करते हैं तो मेरा फर्स्ट टारगेट है 1460 या 70 रुपीज़ का, मतलब 60 टू 70 रुपीज़ की ये अप मूव आराम से दे सकता है अपने करंट लेवल से अगर ब्रेकआउट देता है। सो हम लोग अगर बाय करना चाहते हैं तो हम लोग 1408 के ऊपर बाय कर सकते हैं। मुझे लगता है 1450 टू 1470 तक तो मिनिमम जा सकता है। दूसरी चीज़, एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न और डेवलप हो रहा है। आप देख रहे हैं ये एक शोल्डर है, ये एक पूरा हेड है और ये एक शोल्डर है। अगर इसका ब्रेकआउट देता है तो भी अच्छी मूवमेंट देखने को मिल सकती है। मतलब ये जो आसपास के लेवल्स है ना, ये मुझे बता रहे हैं कि 1460 तक तो जाने के लिए रोक कोई नहीं सकता पीवीआर को अगर ब्रेकआउट आता है। अगर 1460 को ब्रेकआउट दे देता है तो 1600 तक भी ये स्टॉक आराम से जा सकता है। तो ऐसे स्टॉक्स मैं सेलेक्ट कर रहा हूँ जो पूरे महीने में आपको बढ़िया रिटर्न दे सकते हैं, जिन पे गिरने के जो चांसेस हैं वो बहुत लिमिटेड है, अपसाइड बहुत ज़्यादा है। ठीक है, तो इन स्टॉक्स को अपनी वॉच लिस्ट के अंदर ज़रूर रखिएगा। ये तीन स्टॉक्स हैं जो मैं आप लोगों के साथ आज के trading सेशन के अंदर शेयर कर रहा हूँ। बात करते हैं निफ्टी और बैंक निफ्टी की। निफ्टी और बैंक निफ्टी से बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को ऑलरेडी बताना चाहूँगा, अगर आप लोगों ने मेरी पास्ट की दो वीडियोस नहीं देखी हैं तो प्लीज़ जाके देखिएगा, क्योंकि वहाँ पर मैंने सॉरी पास्ट की तीन वीडियोस, एक लाइव वीडियो है जो मैंने लाइव सेशन करा था, दो मेरी रिकॉर्डेड है। ये तीन वीडियोस को ज़रूर जाके देखिएगा। एंड वहाँ पर जो मैंने स्टॉक्स रिकमेंड करे हुए हैं ना, उनको अपनी वॉच लिस्ट के अंदर ऐड करिए। उन पर अभी भी इतनी अच्छी मूवमेंट नहीं आई है और वो अभी भी ब्रेकआउट दे सकते हैं। मैं उन्हीं स्टॉक्स को दोबारा रिपीट पे लगाऊंगा, तो अगर आप लोगों को फ्रेश या बढ़िया लेवल्स पे दिखते हैं तो उन्हें आप बाय करना स्टार्ट कर सकते हैं।
सो प्लीज़ अगर आप लोग वो वीडियो देखते हैं तो आपको बेनिफिट मिल सकता है। कुछ नहीं करना, फॉरवर्ड करो, जो जो स्टॉक्स बताए हैं कॉपी में नोट करो, अपनी वॉच लिस्ट पे ऐड कर सकते हो। बात करते हैं निफ्टी और बैंक निफ्टी की। निफ्टी के सेटअप पे आ चुके हैं, आपको पता ही है मैंने वन आवर का टाइम फ्रेम ओपन करा हुआ है एंड यहाँ पर एक रेंज है जिस रेंज के अंदर ये स्टॉक या इंडेक्स काम कर रहा है। मैंने आपको बोला था कि यार ये जो पर्टिकुलर पर्पल कलर का मैंने एक रेंज बना रखा है, इस रेंज के जब तक ऊपर है तब तक हम लोग एक बाय मान के चल सकते हैं। जैसे ही इस रेंज के नीचे आएगा तो हमारे लिए एक शॉर्ट इनिशिएट हो जाएगा। हुआ क्या, अगर मैं आप लोगों को पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे दिखाता हूँ, आप चेक करिएगा, पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे हम लोगों ने ये चीज़ देखी, यार ये बहुत टाइम तक कंसोलिडेट करता रहा इसी रेंज पे। Finally it gave a very good breakout. जैसे ही ब्रेकआउट दिया एक शार्प फॉल हम लोगों को देखने को मिल गई। इससे मुझे एक चीज़ पता चली, यार इसका जो प्रीवियस स्विंग हाई है वो तो ये है, प्रीवियस स्विंग हाई के ऊपर नहीं गया, मतलब बियरिश ट्रेंड अभी भी कंटिन्यू है। अगर इसे ऊपर जाना होता, अगर ये सिक्सटीन थाउजेंड को क्रॉस करना होता या फिफ्टीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड को क्रॉस करना होता, तो अपने प्रीवियस हाई को तो फ्राइडे के trading सेशन पे ब्रेकआउट दे चुका होता, क्योंकि मुश्किल से दस पंद्रह पॉइंट रहते थे, बट एक्चुअल में नहीं हुआ। लोगों ने क्या करा, एग्जैक्ट अपने प्रीवियस स्विंग हाई के आसपास आया, उन्होंने लोअर लो मेंटेन करा और एक शार्प फॉल आ गई। सो यहाँ पर मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि अगर ये कल इसके नीचे निकलना स्टार्ट होता है, मतलब मंडे के trading सेशन पे फिफ्टीन थाउजेंड सेवन ट्वेंटी के नीचे जाना स्टार्ट होता है, तो फोर्टी फिफ्टी रुपीज़ आराम से आपको विद इन आवर या विद इन थर्टी मिनट्स ये इंडेक्स दे सकता है। और मुझे लगता है कि अगर ये नीचे स्टेबल होता है तो नीचे सपोर्ट है, नीचे सपोर्ट अभी बना हुआ है फिफ्टीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड फाइव हंड्रेड के आसपास, बट मुझे लगता है कि ये फिफ्टीन थाउजेंड सेवन हंड्रेड के नीचे बहुत मुश्किल से जाएगा। तो अभी के लिए मंडे, बस मंडे के trading सेशन पर हम लोग वॉच करेंगे निफ्टी और बैंक निफ्टी को क्या कर रहा है ये, कि हमें पूरा हफ्ता जो थर्सडे की एक्सपायरी है उसके बारे में कुछ पता चल जाए। I hope आप मेरा पॉइंट समझ रहे होंगे। फ्राइडे को ऊपर जा रहा था बट प्रीवियस हाई को क्रॉस नहीं कर पाया और नीचे शार्प फॉल आई। मंडे को बस हमें देखना है कि जो भी इन्वेस्टर्स हैं, जो भी ट्रेडर्स हैं, उनका रिएक्शन क्या रहने वाला है, वो क्या परफॉर्मेंस देने वाला है, उसके बेसिस पे हम लोग डिसाइड करेंगे ट्यूसडे को हमें क्या बेट लेकर चलनी है ऑन अपसाइड और on a down side. I hope आप लोग मेरा पॉइंट समझ गए होंगे। बात करते हैं एक बार बैंक निफ्टी की। बैंक निफ्टी ओपन कर दिया मैंने आप लोगों के लिए। यहाँ पर आपको पता ही भी एक रेंज के अंदर डेवलप था, ये एक pennant pattern, bearish pennant pattern था, इसका टारगेट पूरा अचीव हुआ। उसके बाद अब ये ऊपर जा रहा है ना, तो ये लेवल देख रहे हैं, यहाँ पर एक ट्रिपल टॉप बना है, ट्रिपल टॉप क्रिएट हुआ है और ये लेवल के ऊपर ये सस्टेन नहीं हो रहा स्टॉक इंडेक्स। सो आप देख सकते हैं जो ये लेवल है that is around thirty four thousand seven fifty to eight hundred rupees का लेवल। जब तक ये थर्टी फोर थाउजेंड एट हंड्रेड के ऊपर नहीं जाता तब तक इस पर एक फ्रेश बाइंग बैंक निफ्टी के अंदर हमारे लिए करने के लिए कोई भी मतलब रीज़न नहीं बनता। इसके अलावा अगर ये इस लेवल के नीचे चले जाता है दैट इज 34,500 और 470 के नीचे, तो हम लोग एक शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं, बिकॉज 34,500 एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, एक स्ट्रॉन्ग बेस है जो कि अभी बैंक निफ्टी फॉर्म कर रहा है। अगर ये ब्रेक होता तो डायरेक्टली हम लोग 34,000 की तरफ स्टार्ट कर सकते हैं बढ़ना, बट अभी ये एक रेंज के अंदर है तो अभी हमें कुछ नहीं करना। सो 34,500 टू 34,800 इस रेंज के अंदर हमें कोई ट्रेड नहीं लेना। इसके ऊपर बाय है, इसके नीचे शॉर्ट है। निफ्टी को अभी हमें समझना है क्योंकि बैंक निफ्टी तो वॉलेटाइल है, वो ऊपर भी जा रही है और बहुत तेजी से नीचे भी आ रही है। बट निफ्टी एक स्टेबलाइज्ड होने के बाद एक शार्प फॉल आ रहा है और नीचे डाउन साइड पे स्टेबलाइज्ड होने के बाद एक अपराइज आ रहा है। सो निफ्टी पे अभी ट्रेड करना थोड़ा सा सेफ नहीं है according to bank Nifty. I hope आप मेरा पॉइंट समझ पा रहे होंगे, ठीक है। एक बार एफ आई आई डाटा देख लेते हैं कि फ्राइडे को उन्होंने क्या करा, इसके बाद हम लोग अपना एक बेस क्रिएट कर लेते हैं। सो, मैंने यहाँ पर एफ आई आई का डाटा ओपन कर दिया है। यहाँ पर आपको सबसे पहले कॉल्स को चेक करना है और पुट्स को। कॉल हमें बता रही है कि टोटल 80,000 क्वांटिटीज़ में वो बुलिश गए हैं और पुट साइड में वो लोग दो लाख, टू लाख क्वांटिटीज़ पे वो लोग बियरिश गए हैं। सो अगर मैं एक चीज़ को मान के चलूँ तो आराम से one is to two point five का, अ, बेस क्रिएट हो रखा है कि मतलब वो लोग बियरिश ज़्यादा हैं ऑप्शंस पे। अगर मैं थोड़ा सा नीचे आता हूँ तो मैं नीचे देखता हूँ कि उन लोगों ने इंडेक्स फ्यूचर शॉर्ट कर रखा है 1900 करोड़ का, मतलब वो लोग फ्यूचर पे भी निफ्टी बैंक निफ्टी भी शॉर्ट है और वो लोग इंडेक्स के अंदर भी शॉर्ट है। इससे एक चीज़ तो डिटरमाइन होती है कि कल के trading सेशन पे, मतलब मार्केट जब मंडे को ओपन होगी, अगर एग्जैक्ट इसी लेवल पे ओपन होती है ना, या 10 15 20 रुपए ऊपर नीचे, तो क्लियरली आपको शॉर्ट कर देना है, क्लियरली शॉर्ट करना है, because in the end market नीचे आएगी। अगर शुरुआत में मार्केट ऊपर बढ़ना स्टार्ट करती है तो दोपहर के trading सेशन पे उसे नीचे आना है, और अगर वो दोपहर के ट्रेड पहले ही खुलते ही वो नीचे जाना स्टार्ट करती है तो हम लोग एक रिकवरी देख सकते हैं या ना भी देखें, बट मार्केट को मंडे को नीचे जाना है, जो हम लोगों को एफ आई आई का डाटा दिखा रही है। इसके अलावा 3800 करोड़ की उन लोगों ने एफ आई आई ने स्टॉक की सेलिंग करी है, इसके अकॉर्डिंग डी आई आई ने 3000 करोड़ की बाइंग करी है। वो आसपास का हो रहा है, बट मेरे हिसाब से वो लोग ज़्यादातर शॉर्ट की पोजीशन बना के रखे हुए हैं, ठीक है। तो आप लोगों को यही चीज़ को परफॉर्मेंस देनी होगी। मुझे लगता है कि एक बेस नीचे क्रिएटेड है बट वो ब्रेक हो सकता है। मार्केट डाउन साइड मैंने अभी आपको बोला निफ्टी को ब्रेक करना होता तो 10-15 रुपये ऊपर भी चले जाता, बट वो नहीं गया और वो लोअर लो बना के नीचे आया। तो मार्केट नीचे जा सकती है, क्लियर शॉट है। हम लोगों को देखना है कि हमें कैसे ट्रेड करना होगा, ठीक है guys. Thank you so much for listening to me, listening this whole video और this whole concept. I hope आप लोगों को ये बेसिस टू बेसिस जो पॉइंट टू पॉइंट एनालिसिस मैं आपके साथ करता हूँ, आप लोगों को अच्छा लगता होगा और समझ में आता होगा और आप लोग कुछ प्रॉफिट्स भी अर्न करते होंगे। Thank you so much guys, good night, have a nice day.